Good afternoon students. JRF horticulture में अपना टॉपिक चल रहा था cole crops, यानी second most important vegetable group, जिसके अंदर आप डिस्कस कर चुके थे cauliflower, cabbage, knol khol, broccoli, Brussels sprout, Chinese cabbage और केल, ये सब डिस्कस हो गया था। आज अपने डिस्कस करेंगे प्लांट प्रोटेक्शन, जिसके अंदर हम disorder, disease, insect pest of cole crops पे डिस्कस करने वाले हैं। बट उससे पहले एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, आ, देखो, जो horticulture के स्टूडेंट हैं जो JRF की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो उनके लिए JRF का एक बेहतरीन कोर्स है, वो कहाँ पे अवेलेबल है? ऑनलाइन एग्रीकल्चर एप्लीकेशन पर अवेलेबल है, ठीक है। और इसका जो प्राइस है वो टेन थाउजेंड रुपीज है, लेकिन अभी इस पे फोर्टी परसेंट ऑफर चल रहा है, जिसके लिए आप कूपन कोड है वो इस्तेमाल कर सकते हैं JRF फोर्टी। अब ये कोर्स आपका पड़ेगा सिक्स थाउजेंड का और वन ईयर का सब्सक्रिप्शन रहेगा, है ना। जो नेक्स्ट ईयर के लिए प्रिपरेशन करने वाले हैं उनके लिए भी बहुत बढ़िया चीज है, क्योंकि इसके अंदर जब भी लाइव सेक्शन आएगा तो उन स्टूडेंट को लाइव सेक्शन में या नए सेशन के लिए ऑटोमेटिकली ऐड कर दिया जाता है। बाकी मोस्ट ऑफ क्लासें हैं वो रिकॉर्डेड फॉर्म में मिलती है, डाउट जो है वो लाइव सेशन के रूप में मिलते हैं। उसके अलावा आपको टॉपिक वाइज कंप्लीट टेस्ट मिलते हैं, प्लस फुल लेंथ टेस्ट है वो भी मिलते हैं, और सिलेबस का एवरी पार्ट है वो टच किया जाता है, यानी पूरा कंप्लीट है वो सिलेबस आपको इसमें मिलेगा। और अब इसका प्राइस है वो सिक्स थाउजेंड रुपीज है। ऑफर लिमिटेड टाइम के लिए होते हैं, आपको जैसा पता है। आप ऑफर का बेनिफिट लेने के लिए JRF फोर्टी कोड है वो इस्तेमाल कर सकते हैं। और कोर्स कहां से एक्सेस करेंगे? ऑनलाइन एग्रीकल्चर एप्लीकेशन से जाकर कोर्स है उसको एक्सेस कर सकते हैं। चलिए जो टॉपिक चल रहा था उसी पे अपने डिस्कस करते हैं। टॉपिक चल रहा था अपना cole crops, और सबसे पहले हम बात करते हैं फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर। Physiological disorder में जाएं तो सबसे पहला है बटनिंग। बटनिंग क्या होता है? देखो, आ, जो कॉलीफ्लावर का कर्ड होता है वो छोटा रह जाता है, स्मॉल रह जाता है और कॉम्पैक्ट नहीं बनता है, और छोटे छोटे मतलब पार्ट्स के अंदर डिवाइड हो जाता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, बटन्स बोल देते हैं। और इसका बनना ही क्या कहलाएगा, बटनिंग कहलाएगा। अब बात आती है बटनिंग होती किस कारण है, बटनिंग जो है वो होती किस कारण है। देखो, एक तो आप क्या है ओवर एज सीडलिंग लेते हैं। एक चीज ध्यान रखिएगा, प्लांट्स के अंदर चार ग्रोथ स्टेजेस होती है। एक तो सीडलिंग स्टेज होती है, यानी उसकी लाइफ में चार स्टेजेस होती है। एक तो सीडलिंग स्टेज होती है, उसमें बहुत स्लो ग्रोथ होती है, सेंसिटिव होता है प्लांट, इसलिए अपने इसको ज्यादातर नर्सरी में ही तैयार किया जाता है। कौन सी स्टेज को? सीडलिंग स्टेज को। उसके बाद एक बहुत ही मैं बोलूं कि ड्रास्टिक ग्रोथ होती है, जिसको आप वेजिटेटिव स्टेज बोलते हैं, उसमें सबसे ज्यादा ग्रोथ होती है। उसके बाद फ्लावरिंग आती है, तो हम उसको क्या बोलते हैं, रिप्रोडक्टिव स्टेज बोलते हैं।
उसके बाद सेनेसेशन, जीर्णता, बुढ़ापा, और वो डेथ को प्रमोट करेगा। अब देखिए आपको ट्रांसप्लांटिंग करनी है, वो कब करनी होती है? जिस समय सीडलिंग स्टेज खत्म हो रही हो और वेजिटेटिव फेज स्टार्ट हो रही हो। सीडलिंग स्टेज खत्म हो रही हो और वेजिटेटिव स्टेज स्टार्ट हो रही होती है, वहां पे आपको क्या करना होता है? ट्रांसप्लांटिंग। लेकिन अगर आप ट्रांसप्लांटिंग में लेट हो जाते हैं, इसका मतलब जिस समय ड्रास्टिक ग्रोथ हो रही थी, बहुत तेजी से ग्रोथ हो रही थी, उस समय आपने प्लांट को डिस्टर्ब कर दिया। उस समय मतलब एक जगह से उठा के दूसरी जगह ले जाओगे, ट्रांसप्लांटिंग करोगे, तो जाहिर सी बात है जो उसकी ग्रोथ है वो डिस्टर्ब तो होगी, और ग्रोथ डिस्टर्ब होगी तो प्लांट ज्यादा विगर्स होगा नहीं, और उसका जो प्रोडक्शन है वो भी कोई ज्यादा नहीं होगा, फ्लावर्स है वो छोटा रह जाएगा, कॉम्पैक्ट नहीं बनेगा, छोटे छोटे पार्ट्स में बन जाएगा, उसी को आप बटनिंग बोलते हैं। तो हम बोल सकते हैं ओवर एज सीडलिंग को ट्रांसप्लांट कर रहे हो या लेट ट्रांसप्लांट कर रहे हो, ठीक है, इस वजह की वजह से आपको क्या है, बटनिंग देखने को मिलती है। या फिर आप अर्ली वेराइटी को लेट में लगा रहे हैं, अगेती किस्में उसको लेट लगाने की कोशिश कर रहे हैं, तो भी ऐसा देखने को मिलता है। अब देखो मान लो कोई क्रॉप है वो लगती है वन टू फिफ्टीन अक्टूबर में, और मान लो हार्वेस्ट होती है वो फर्स्ट टू फिफ्टीन जनवरी में। अब आप इसे लेट लगाते हो, मान लो आप इसे लगाते हो ट्वेंटी अक्टूबर से लेके टेन नवंबर के बीच में, तो ये हार्वेस्टिंग तो इसी टाइम होगी, मैच्योरिटी इसी टाइम ले आएगी। तो अब इसे क्या है, ग्रोथ करने का टाइम कम मिलेगा, ग्रोथ करने का टाइम कम मिलेगा तो भी क्या है, कर्ड छोटा रह जाएगा और कॉम्पैक्ट नहीं मिलेगा, कॉम्पैक्ट नहीं बनेगा, तो भी बटनिंग होगी। यानी अर्ली वेराइटी को लेट ग्रो करते हैं तब भी आपको ये प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। उसके अलावा अगर नाइट्रोजन की पुअर सप्लाई है, नाइट्रोजन हम प्रॉपर नहीं दे रहे हैं, तब भी ये जो कर्ड है वो कॉम्पैक्ट डेवलप नहीं होगा, फुल डेवलप नहीं होगा, बटन्स के रूप में होगा। उसके अलावा ओवर क्राउडिंग कर देते हैं, यानी आप क्या करते हैं, फार्म पे बहुत क्लोज स्पेसिंग के साथ प्लांटिंग कर देते हैं, तो प्लांट को क्या है, पूरी तरह से सेपरेट होने का, डेवलप होने का मौका ही नहीं मिल पाता है, जिसकी वजह से भी क्या होता है, ओवर क्राउडिंग या हाई डेंसिटी की वजह से भी क्या है, बटनिंग है वो देखने को मिलती है। तो सबसे पहला था आपका बटनिंग। दूसरा डिसऑर्डर की बात करें रिसीनेस। एक होता है रिसीनेस, एक होता है फ्यूजीनेस, एक होता है लिफीनेस। एक होता है रिसीनेस, दूसरा होता है फ्यूजीनेस और तीसरा होता है लिफीनेस। सबसे पहले हम बात करें रिसीनेस क्या होता है। देखो रिसीनेस का मतलब होता है pre mature flower bud develop होना, pre mature flower bud develop होना, यानी अभी क्या है, टाइम तो आया ही नहीं है, अभी क्या है, टाइम तो आया ही नहीं है, अभी फ्लावर बड डेवलप नहीं होनी चाहिए थी, लेकिन इससे छोटी छोटी आपको फ्लावर बड देखने को मिल जाएगी, जिससे आपको ग्रेन लाइक स्ट्रक्चर देखने को मिलेगी, रफ स्ट्रक्चर देखने को मिलेगी, उसी को हम क्या बोलते हैं, रिसीनेस बोलते हैं। रिसीनेस किस वजह से हो रही है भाई? रिसीनेस जो हो रही है वो किस वजह से हो रही है? प्री मेच्योर फ्लावर डेवलप हो गया, प्री मेच्योर फ्लावर बड है वो डेवलप होगी, जिसकी वजह से ये ग्रेन लाइक स्ट्रक्चर्स है वो आपको देखने को मिलेगी। और जो कर्ड है, जो कॉलीफ्लावर है, उसका एडिबल पार्ट कौन सा होता है? कर्ड होता है। इसकी हम बात करें, इसको कर्ड बोलते हैं। तो कर्ड पे आपको ग्रेन लाइक स्ट्रक्चर है वो देखने को मिलती है, उसी को हम क्या बोलते हैं, रिसीनेस। अब देखो रिसीनेस होता किस कारण है, रिसीनेस है उसका मेन कारण क्या? देखो रिसीनेस है क्या, फ्लावर बड इनिशिएशन है ना, sorry premature flower bud initiation, यानी अभी मैच्योर नहीं हुआ, अभी मैच्योर होने का टाइम नहीं है, फ्लावर बड आने का टाइम नहीं है, लेकिन पहले ही फ्लावर बड आ गई तो उसको बोलते हैं हम रिसीनेस। इफेक्ट क्या पड़ेगा, मार्केट में उसको इंफीरियर क्वालिटी का समझा जाएगा, प्राइस अच्छा नहीं मिलेगा, एक्सपोर्ट में एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा, तो जाहिर सी बात है लॉस है वो अच्छा खासा देखने को मिलेगा। अब बात आती है ये प्रॉब्लम होती किस वजह से है, क्या कारण है। या तो आप हैवी डोज ऑफ नाइट्रोजन यानी नाइट्रोजन है वो ज्यादा दे देते हैं, या रिलेटिव ह्यूमिडिटी क्या होती है, हाई होती है, यानी जो मॉइस्चर है वो क्या होता है, ज्यादा होता है, या फिर टेम्परेचर में फ्लक्चुएशन बहुत होता है, high temperature low temperature, high temperature low temperature, यानी टेम्परेचर में फ्लक्चुएशन बहुत है। तो ये तीन रीजन है, कौन कौन सा? एक तो मैंने बताया कि नाइट्रोजन की हैवी डोज दे देते हैं, हाई रिलेटिव ह्यूमिडिटी है और टेम्परेचर में फ्लक्चुएशन बहुत होता है, या फिर अकॉर्डिंग टू वेराइटी टेम्परेचर नहीं होता है, उस केस में आपको क्या है, रिसीनेस है वो देखने को मिलता है। अब देखो रिसीनेस की तो बात होगी, अब फ्यूजीनेस क्या होता है? पहले तीस जो मैं मैंने यहां सीक्वेंस अलग रख रखा था, कोई बात नहीं, पहले हम बात कर लेते हैं फ्यूजीनेस। रिसीनेस के बाद फ्यूजीनेस। देखो फ्यूजीनेस क्या होता है, फ्यूजीनेस में आप देखेंगे जो इनका पेडिसिल होता है, पेडिसिल तो जानते हो ना, एक फ्लावर का जो स्टोक है, एक फ्लावर का डंठल है, उसको क्या बोलेंगे, पेडिसिल बोलेंगे। आ, देखो जैसे मान लो कि ये एक फ्लावर, इसका जो डंठल है, स्टोक है, उसको पेडिसिल, एक फ्लावर का जो स्टोक होता है उसको आप क्या बोलते हैं, पेडिसिल। और इनफ्लोरेसेंस का जो स्टोक होता है, यानी फूलों के गुच्छे का जो स्टोक होता है, इनफ्लोरेसेंस का स्टोक होता है, उसको पेडेंकल बोलते हैं। तो हम यहां पे बात कर रहे हैं पेडिसिल्स। पेडिसिल क्या इनलोंगेट हो जाता है, थोड़ा लंबा हो जाता है, ये देखो थोड़ा सा आपको लंबा देखने को मिलेगा। ज्यादा प्रॉब्लम होगी तब ऐसा देखने को मिलेगा, ज्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी तब क्या है, ऐसा आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो जनरली क्या है, पेडिसिल इनलोंगेट हो जाता है, उसकी वजह से फ्यूजीनेस देखने को मिलती है। और फ्यूजीनेस से ऊपर वेलवेटी ग्रोथ होती है। कैसी ग्रोथ होती है, रफ नहीं होती है, वेलवेटी ग्रोथ होती है। वो तो रफ हो रहा था, ग्रेनुलर हो रहा था, यहां पे कैसी ग्रोथ होगी, वेलवेटी। वेलवेट कपड़ा जानते हो ना, उसके जैसी इसमें ग्रोथ देखने को मिलती है। किस कारण होता है, एक तो देखो पुअर क्वालिटी का सीड ले रहे हो तब भी हो सकता है, अनइवन टेम्परेचर है यानी सही तापमान नहीं है तब भी हो सकता है। उसके अलावा हम बात करें आप क्या है ऑफ सीजन कल्टीवेशन कर रहे हैं या बहुत लेट क्या है कल्टीवेशन कर रहे हैं, उस कारण भी ये प्रॉब्लम है वो आपको देखने को मिल सकती है। उसके अलावा जो सोइल होती है वो पुअर क्वालिटी की होती है, वहां भी आपको क्या है फ्यूजीनेस है वो देखने को मिल सकता है। तो कहने का मतलब ऑफ सीजन में दे सकता है, और उसके अलावा टेम्परेचर ठीक नहीं है यानी इन्वायरमेंटल कंडीशन ठीक नहीं है तो भी हो सकता है, सीड क्वालिटी अच्छी नहीं है तो भी हो सकता है, सोइल क्वालिटी अच्छी नहीं है तो भी हो सकता है, लेट हार्वेस्टिंग की वजह से भी हो सकता है, लेट हार्वेस्टिंग की वजह से भी हो सकता है, और कोई भी स्ट्रेस कंडीशन है जैसे वाटर डेफिशिएंसी वगैरह है तो उस केस के अंदर भी आपको फ्यूजीनेस है वो देखने को मिल सकता है। नेक्स्ट एक होता है लिफीनेस, तीनों में डिफरेंस बता रहा हूं। एक होता है लिफीनेस या लिफी कर्ड, इसके अंदर हाई टेम्परेचर की वजह से इस कर्ड में से लीफ फॉर्मेशन हो जाता है, छोटी छोटी आपको लीफ देखने को मिल जाएगी, इसको लीफीनेस बोलते हैं, ठीक है। हाई टेम्परेचर की वजह से इस कर्ड में से कुछ लीफ फॉर्मेशन हो जाएगा, जिसको आप क्या बोल देंगे, लिफीनेस बोल देते हैं। तो लिफीनेस है वो किस वजह से होगी, हाई टेम्परेचर की वजह से होगी। तो फ्यूजीनेस बता दिया मैंने, उसके अलावा रिसीनेस बता दिया, और उसके अलावा हम बात करें तो लिफीनेस बता दिया, और इन तीनों में आप डिफरेंस भी समझ गए होंगे। पेडिसिल इनलोंगेट होने का मतलब है फ्यूजीनेस, है ना, और जो प्री मेच्योर फ्लावर बड आ गई उसका मतलब है रिसीनेस, और लीफ फॉर्मेशन होना क्या कहलाता है, लिफीनेस है वो कहलाता है। नेक्स्ट अपने बात करें, अगला डिसऑर्डर है ब्लाइंडनेस। देखो ब्लाइंडनेस सिंपल है, वैसे तो रोज में भी होता है, सेम ही रीजन होता है। जहां पे कर्ड या हेड बनना था, जहां पर कर्ड या हेड फॉर्मेशन होना था, जहां पर कर्ड या फिर हेड फॉर्मेशन होना था, वहां पर क्या हो जाएगा, कर्ड हेड फॉर्मेशन होना ही होगा ही नहीं, वेजिटेटिव ग्रोथ हो जाएगी। और ये जो सूट है, ये जो ब्रांच है, अंधे की तरह बढ़ती रहेगी, मतलब यहां प्रोडक्शन नहीं करेगी, काम इसका प्रोडक्शन करना था लेकिन नहीं करेगी, इसी को ब्लाइंडनेस बोलते हैं। ब्लाइंड होके बढ़ रही है, क्या मतलब है इसका, प्रोडक्शन करना चाहिए था इसको, तो उसी को आप क्या बोलोगे, ब्लाइंडनेस। ब्लाइंडनेस किस कारण हो सकती है, एक तो लो टेम्परेचर की वजह से इस बड की चिलिंग इंजरी हो सकती है, बड खराब हो सकती है, तो लो टेम्परेचर की वजह से ब्लाइंडनेस हो सकती है। कोई इंसेक्ट इस बड को डैमेज कर सकता है तो इंसेक्ट की प्रॉब्लम से हो सकती है। कोई पैथोजन, कोई डिजीज है वो इस बड को डैमेज कर दे, उसकी वजह से हो सकती है। एक्सेस क्वांटिटी के अंदर कोई आप केमिकल फर्टिलाइजर या केमिकल पेस्टिसाइड डालते हो, उसकी वजह से ये बर्न हो सकती है, उसकी वजह से खत्म हो सकती है। या फिर आप खेत में कोई प्रैक्टिस कर रहे हैं, उस दौरान आपने इसको मैकेनिकली इंजरी दे दी है, यानी यांत्रिक रूप से इसका नुकसान कर दिया है, तो उसके कारण भी क्या हो सकती है, ब्लाइंडनेस है वो हो सकती है। तो ब्लाइंडनेस के ये रीजन है। रोज पढ़ते हो उसके अंदर भी ब्लाइंडनेस के सेम के सेम ही रीजन होते हैं। नेक्स्ट है ब्राउनिंग और ब्राउन रोट या रेड रोट। इसमें तो ज्यादा डिस्कस करने वाली बात ही नहीं है। वैसे सबसे ज्यादा आपको ब्राउनिंग या ब्राउन रोट या रेड रोट कहां देखने को मिलता है, बेसिक सॉइल में, क्योंकि एसिडिक सॉइल में तो बोरोन अच्छा खासा होता है, और बेसिक सॉइल में क्या होता है, बोरोन डेफिशिएंसी होती है। और ये किसके कारण होता है, बोरोन डेफिशिएंसी के कारण होता है। ब्राउन रोट बोल देते हैं, ब्राउनिंग बोल देते हैं या रेड रोट बोलते हैं। ठीक ठाक अगर बोरोन की डेफिशिएंसी है तो ऐसे ब्राउन ब्राउन स्पॉट देखने को मिलेंगे। थोड़ी और ज्यादा डेफिशिएंसी हो गई तो ये ब्राउन स्पॉट बड़े होते जाएंगे, और ये समझ लो सीवियरिटी आ गई, बहुत ज्यादा बोरोन डेफिशिएंसी हो गई तो ये ब्राउन की जगह रेड हो जाएगा, है ना। तो इससे मार्केट क्वालिटी अच्छी खासी गिर जाती है। इसी को ब्राउनिंग, ब्राउन रोट, और इसकी सीवर कंडीशन है वो कौन सी होती है, red rot, it is due to boron deficiency. और ये स्पेशली आपको कहां पर देखने को मिलता है, ये बेसिक सॉइल के अंदर आपको सबसे ज्यादा देखने को मिलता है। बेसिक सॉइल के अंदर ही सबसे ज्यादा आपको ये देखने को मिलता है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट अपने बात करें वी पटेल।
ये तो बहुत कॉमन डिसऑर्डर है, बहुत बार पढ़ते होंगे आप। वी पटेल है वो ज्यादातर आपको देखने को मिलेगा मोलिब्डेनम डेफिशिएंसी से। और कौन सी सॉइल में देखने को मिला मिलेगा? एसिडिक सॉइल, क्योंकि बेसिक सॉइल में तो मोलिब्डेनम भरपूर होता है। जो एसिडिक सॉइल होती है वहां पर क्या होता है, मोलिब्डेनम की डेफिशिएंसी होती है, इसलिए वी पटेल आपको एसिडिक सॉइल में देखने को मिलता है। वहीं पे ब्राउनिंग आपको बेसिक सॉइल के अंदर देखने को मिलती है। तो वी पटेल मोलिब्डेनम डेफिशिएंसी से होता है। इससे मिड रिप होती है वो थिक मोटी हो जाती है, और जो लीफ होती है वो क्या है, थोड़ी करल भी हो जाएगी, इरेगुलर भी हो जाएगी। सीवियरिटी के आधार पर यह आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये वी पटेल है। नेक्स्ट है क्लोरोसिस। देखो रोजेसी फैमिली जिसमें रोज आता है, एप्पल पियर पीच वगैरह ये सब आते हैं रोजेसी फैमिली में। दूसरा Solanaceae, tomato brinjal chilli potato वगैरह जिसमें आते हैं, बताया हुआ आपको। देखो रोजेसी में apple pear peach plum cherry strawberry है ना, और उसके अलावा वॉलनट वगैरह ये सब किसमें आते हैं, रोजेसी में आते हैं। तो रोजेसी फैमिली। दूसरी सोलेनेसी, सोलेनेसी में टोमेटो ब्रिंजल चिली पोटेटो, उसके अलावा बेलेडोना अश्वगंधा और टोबैको जैसी क्रॉप्स आती है इनमें। और क्रूसीफेरस में अगर क्लोरोसिस होती है तो मेनली मैग्नीशियम डेफिशिएंसी से होती है। इन तीन फैमिली में मेनली क्लोरोसिस होती है, वो किसकी डेफिशिएंसी से होती है, मैग्नीशियम की डेफिशिएंसी से होती है। तो cole crops के अंदर जो क्लोरोसिस है वो किसकी कमी से देखने को मिलेगी, मैग्नीशियम डेफिशिएंसी। क्या दिखेगा आपको इसमें, जो ओल्ड लीफ होती है, निचली लीफ होती है, उसके अंदर इंटरवेनाइल क्लोरोसिस देखने को मिलेगी। सबसे पहले जो इंटरवेनाइल क्लोरोसिस होती है उसका मतलब होता है कि जो लीफ में वाइन्स होते हैं, यानी जो सिराएं होती है वो तो डार्क ग्रीन कलर की होती है और अंदर अंदर से पीला पड़ जाता है, इसको इंटरमिनल क्लोरोसिस बोलते हैं। और मैग्नीशियम की डेफिशिएंसी कहां से दिखना स्टार्ट होती है, ओल्ड लीफ से, यानी लोअर लीफ से दिखना स्टार्ट होती है। कैसे सिम्टम दिखाएगी, इंटरमिनल क्लोरोसिस है वो दिखाती है, ठीक है। तो इन तीनों फैमिली के कोई भी मेंबर है इसमें क्लोरोसिस है वो किसकी डेफिशिएंसी से होगा, मैग्नीशियम की डेफिशिएंसी से होगा। फ्यूजीनेस मैं आपको बता ही चुका हूं फ्यूजीनेस क्या होता है। नेक्स्ट है होलोस्टेम। देखो होलोस्टेम में देखो ये जो स्टेम होता है कैसा हो जाता है, खोखला हो जाता है। स्टेम है वो कैसा हो जाता है, खोखला हो जाता है। ये जनरली आपको किसकी प्रॉब्लम से देखने को मिलता है, नाइट्रोजन एक्सेस क्वांटिटी में दे दी, ज्यादा दे दी है तो आपको होलोस्टेम है वो देखने को मिलता है। नेक्स्ट फ्यूजीनेस की हम बात ही कर चुके हैं, लीफीनेस है उसकी भी बात कर चुके हैं। एक होता है प्री मैच्योर बोल्टिंग। सभी cole crops, चाहे वो कॉलीफ्लावर है, कैबेज है, नोल खोल है या फिर ब्रोकली है, Brussels sprout, X Y Z जो भी है, जितनी भी cole crops है इसमें प्री मैच्योर बोल्टिंग है वो देखने को मिल सकती है। देखिए एक चीज याद रखना, जितनी भी cole crops है उनमें जो कमर्शियल पार्ट होता है, जैसे कर्ड होता है, हेड होता है, स्प्राउट्स होता है, नोब होता है, और उसके अलावा जैसे अनओपन फ्लावर बड होती है, अलग अलग के अंदर अलग अलग पार्ट है। कॉलीफ्लावर में एडिबल पार्ट कर्ड है, कैबेज में हेड है, नोल खोल के अंदर नोब होता है, ब्रूसलस स्प्राउट में स्प्राउट होता है, ब्रोकली के अंदर अनओपन फ्लावर बड होती है। तो जो भी कमर्शियल पार्ट डेवलप होते हैं उनके लिए सुटेबल टेम्परेचर कितना होता है, इनके लिए सुटेबल टेम्परेचर होता है आपका 15 टू 20 डिग्री सेल्सियस। ये तो गांठ बांध ही लीजिए, इसमें तो कोई डाउट ही नहीं।
अगर इस दौरान टेम्परेचर क्या है, कम होता है, 10 डिग्री सेल्सियस से कम होता है, और ये टेम्परेचर अगर रेगुलर 6 टू 8 वीक बना रह जाएगा तो टाइम से पहले ही इसमें सीड स्टॉक यानी फ्लावर स्टॉक है वो निकल आएगा, जहां से बीज बनता है वो स्टॉक है वो पहले ही निकल आएगा। 10 डिग्री सेल्सियस से टेम्परेचर अगर लगातार 6 वीक के आसपास रह गया तो फ्लावर स्टॉक पहले ही निकल आएगा, तो आपका कमर्शियल प्रोडक्ट हो गया। अब जरूर थोड़ी आप सीड प्रोडक्शन करना चाहते थे, तो इसको हम क्या बोलते हैं, बोल्टिंग। और जो बोल्टिंग होती है या प्री मैच्योर बोल्टिंग होती है वो हमेशा cole crops में लो टेम्परेचर की वजह से होती है। cole crops में हमेशा किस वजह से देखने को मिलती है, लो टेम्परेचर की वजह से देखने को मिलती है। कई बार अर्ली सोविंग कर देते हो तो भी हो जाती है, और उसके अलावा पुअर सीड और सॉइल होती है उस कंडीशन में भी प्री मैच्योर बोल्टिंग देखने को मिल सकती है। लेकिन जो मेन रीजन होता है वो कौन सा होता है, मेन रीजन होता है वो लो टेम्परेचर होता है, जो मैंने आपको बता दिया है। ठीक है, ये सारे के सारे कोल क्रॉप के अपने क्या है, डिसऑर्डर है, फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर है। अब हम बात करते हैं next important disease of cole crops. जो पहले इंपॉर्टेंट है उनकी बात करेंगे और उसके बाद जो माइनर डिजीज है उनकी बात करेंगे, उसके बाद अपने इंसेक्ट है उसका डिस्कस करेंगे।